जब भी इसकिसी इंसान के पास में किसी प्रारी कला होती है जिसका कि वो मतलब पबलिक के सामने उसका वखान कर सकता है या यू कहें कि पबलिक के साथ उस कला के माध्यम से रूबरू हो सकता है तो अक्सर ही दिखा जाता है कि वो इंसान उस कला का उपयोग करता है वैश्विक मुद्दों को उठाने को लेगा लेकिन अगर आप उन मुद्दों को इस तरीके से उठाएं कि आप अपने ही देश को डिमीन करने लगें तो कहीं न कहीं वो थोड़ा बहुत controversial हो जाता है और आज की रेट में वैसे भी controversy करना कोई नई बात नहीं है यदि आप social media पर है और आपको जल्दी जल्दी अपने नाम बनाना है तो आपको controversy का सहारा लेना ही पड़ेगा क्योंकि हमारे देश में ऐसा बहुत कम होता है कि लोग टैलेंट के दंपे वारल होते हैं controversy लोगों को जादा जल्दी उपर लेकर जाती है तो ऐसे में एक समय controversy हुई थी कुछ समय पहले two Indians को लेकर जहाँ पर मैं किसी दो भारतियों की बात नहीं कर रहा हूँ बलकि उस शो की बात कर रहा हूँ जो कि वीरदास ने विदेश में जाकर किया था टू इंडियन्स नाम से जिसमें कि उन्होंने भारत के कई सारे आस्पेक्ट के बारें बात करी थी और उसमें जिस तरीके से नुन चित्रन किया था वो जाहिर सी बात बाहर के लोगों के सामने गलत तरीके से किया था क्योंकि उन्होंने सिर्फ अपने नजरिया बताया था और नजरिया तो इंसान का गलत भी हो सकता है ऐसे में अब उनकी भी मुश्किले बढ़ रही है क्योंकि अब भारत में उनके खिलाफ क्या कदम उठाय जा रहे हैं उसी की बारे हम लो बात करने वाले हैं इस वीडियो में अमेरिका में जाकर भारत का अफमान करने वाले और नारी को पूजने की परंपरा को रिप से जोड़ने वाले कोमेडियन वीरदास एक बार फिर से चर्चा में करनाटक में हिंदू जन जागरती समीती ने उनके खिलाफ शिकायत दर्च करी समीती ने 10 नमंबर को बैंगलिरू में होने वाले उनके शो को रद करने की मांग करी समीती करब से वियालिकावल पुलिस थाने में शिकायत दर्च कराई गई समीती ने कहा है कि यह पता चला है कि यह वादित कॉमेडियन वीरदास बैंगलिरू के मलेशुरम में चौडिया मेमुरियल हॉल में 10 नमंबर को कॉमेडी शो करने वाला है इस से पहले उन्होंने वाशिंग्टन के जॉन एफ केनेडी सेंटर में महिलाओं हमारे विजान मंतरी और भारत के खिलाफ अपती जनक बयान दिया था उत्तकारे क्रम में उन्होंने भारत की महिलाओं के बारे में भी अवदर टिपणी करी थी और देश में पूजने की परंपरा को गलत तरीके से चत्रन करके दिखाया था सम्धी की शिकायत में भी इसका जिकर किया गया है शिकायत के अनुसार वीरदास ने कहा था कि भारत में हम दिन में महिलाओं के पूजन करते हैं और रात में उनके साथ गला सरकते करते हैं इस सम्ध में हमने मुंबई पुलिस और दिल्ली पुलिस में भी शिकायत दर्ज कराई थी आईपीसी की दारा के तहट ये गंभीर अपराद है समीधी ने कहा कि इन सब चीजों को देखते हुए विवादचक्स को बैंगलीरू जैसे सामधाई की रूप से समधनशील इलाके में कारेकरम के लिए मंजूरी देना ठीक नहीं वो भी ऐसे समय में जब करनाट का पहले से ही संपरदाई घटनाओं के चलते कानून विवस्था समधी समस्याओं को सामधा कर रहा है आशंगल जताई गई है कि ऐसे कारेकरम से कानून विवस्था और जाद भी गड़ सकती है इसी आधार पर मांग करी गई है कि वीरदास के कारेकरम को मंजूरी ना दी जाए दरसल वीरदास ने 16 नमबर 2021 को जॉन एफ केनेडी सेंटर में 7 मिनिट तक भारत विरोधी प्रपगेंड़ा को जम कर हवा दी थी अपने इस वन लाइनर्स की मदद से उन्होंने भारत को भारत की राजनीती को उस्थानी मुद्दो को परहान मंतरी मोधी को काफी कोसा था और भारत में नारी पूजने की परंपरा है उसको गलत तरीके से दिखाया था मंच पर खड़े ओकर वीरदास ने कहा था कि मैं उस भारत से आता हूँ जहा महिलाओं को सुबह पूजा जाता है और रात में उनके सार अस्कील हरकते करी जाती है उन्होंना अंग्रेजी में कवी था I am from to India मैं मतलब कि मैं दो भारत से आता हूं सुराई थी तब वकील आशुतेश जिदुबह ने भी उम्मेपिलिस में कॉमेडियन की विरूद शिकायत दर्ज कराई थी और अब ऐसे में जबकि अब वो दोबार भारत पलट कर आए हैं और यहां पर अपने शो करने की मंच चाहता रहे हैं तो अब विसी बात है कई लोग हैं जो किसके उपर सवाल उठा रहे हैं और इनके उपर रोक लगाने की मांग कर रहे हैं क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं कि कॉमेडियन इस तरीके सामने आया मुनवर फारुकी के बारे हम सभी लोग जानते हैं कि किस तरीके से उसने हिंदू समात या फिर कई सारी चीज़ों को उसने किस तरीके से कॉमेडिय के नाम पर भद्धा मजाक उड़ाया था और फिर उसके बाद एक कौन से तो भी शो आया था लौक अप नाम को उसमें कांगना रहा हो तो उनका महीम बंडन करके उनको जता दिया और उसके बाद मुनवर फारुकी की जिंदगी बदल की लेकिन शो कैंसल होना तब भी बन नहीं हुए आज भी उनका फारुकी जहां पर भी शो करने जाते हैं सबसे पहला डर यही रहता है कि यह शो कैंसल ना हो जाए और दिखिए क्यों ना हो यदि आप अपने कॉमेडी के नाम पर प्रवांड़ा परोस रहे हो और लोगों के पॉंचेस माइंड में सब चीज़ों को फीड क का ही ना कहीं जोरना अमेरीका में टू इंडियांस की कवीता सना ही थी उसी का कहीं ना कहीं करोंसी के रूप में हो रहा है तो आप देखना हूंगा वीर्दास का शो 10 नममर को हो पाता है नहीं हो पाता है पाकि मेरे सुदूरस पर उतना ही जय हिंद जय civ